हेलो friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज मैं बनाने वाली हूँ Gur Pare Ki Recipe, जो बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है फ्रेंड और बहुत ही हेल्दी में बनाने वाली हूँ। तो वीडियो को आज फुल कीजिएगा तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। तो यहाँ पर देखिए, एक बाउल में ले ली हूँ मैदा और एक बाउल ले ली हूँ मैं बेसन। तो दोनों का क्वान्टिटी में बराबर रख रखी हूँ फ्रेंड। और अब इसको हमें दोनों को मिक्स कर देना है। उसके बाद मैं दो चम्मच डाली हूँ तेल। तो मोम के लिए तेल डालना ज़रूरी है, इससे बहुत ही खास्ता बन करके तैयार होता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मुट्ठी बना जा रहा है, तो इसका मतलब मोम परफेक्ट है। उसके बाद मैं पानी लेकर के गूंद ली हूँ आटा की तरह। जिस तरह से आप नमक पारे बनाते हैं उसी तरह से थोड़ा टाइट आटा इसके गूंद करके तैयार कर लेनी है, लूज नहीं रखनी है फ्रेंड। एकदम टाइट से आटा आपको गूंदनी है, जितना टाइट रहेगा उतना ही अच्छा बन करके आपका तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से। उसके बाद दस मिनट की मैंने छोड़ दी थी, दस मिनट के बाद फिर से एक बार मैं मिक्स कर ली थी। उसके बाद मैं बेल ली हूँ फ्रेंड, बेलन चकला से। उसके बाद एक नाइफ से मैं इस तरह से पट्टी टाइप पर कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर जिस तरह से नमक पारे कट करते हैं ना, उसे थोड़ा पतला मैं बेली हूँ और उसी तरह से कटिंग मैं कर रही हूँ। इसे बिहार में laktho के नाम से भी जानते हैं फ्रेंड। तो अगर आप बिहार से देख रहे हैं तो आप ज़रूर कमेंट्स करिएगा कि आप क्या बोलते हैं इसको, और जहाँ से भी आप देख रहे हैं आप नाम ज़रूर बताइएगा कि आप लोग इसको क्या बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से सारा मैं कट करके तैयार कर ली हूँ। आप चाहें तो इस तरह से भी फ्राई कर सकते हैं। मैं थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा बना रही हूँ क्योंकि बिहार में इसी तरह से बनाया जाता है, जो इसको laktho के नाम से जानते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसको इस तरह से हाथों से टेढ़ा मेढ़ा कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से अच्छी तरह से बन करके तैयार हो गया, सारा मैं तैयार कर ली हूँ। तो यहाँ पर एक कढ़ाई बैठा रखी हूँ फ्रेंड, उसमें मैं ऑयल बैठा रखी हूँ। तो ऑयल मेरा गर्म है, तो ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का ही गर्म रखना है। उसके बाद हमें इस तेल के अंदर अच्छी तरह से डाल देना है। तो आप देखिएगा फ्रेंड, तभी समझ में आएगा कि और मैं इसमें क्या करने वाली हूँ। तो आपको थोड़ी देर के लिए डाल करके छोड़ देना है, बिल्कुल टच नहीं करना है। तो पाँच मिनट के बाद ही आप टच करें। उसके बाद एक बार मैं पलट भी ली थी पाँच मिनट के बाद। इसको मैं लो फ्लेम पे ही फ्राई करी हूँ, अंदर तक क्रिस्पी हो जाता है फ्रेंड। अगर आप हाई पे करेंगे तो फिर अच्छा नहीं बन पाएगा। तो मैं इसी तरह से सारा भी बना करके तैयार कर दो तीन बैच में हमारा फ्राई हो गया है। तो अब मैं यहाँ पर गुड़ भी बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैं गुड़ बनाऊँगी फ्रेंड। आप चीनी भी बना सकते हैं, लेकिन हम लोग गुड़ में ही बनाते हैं इसका, बना करके रख लेते हैं। तो आप इस दिवाली ज़रूर बनाएं फ्रेंड, काफ़ी टेस्टी लगता है। तो जिस कटोरी से मैं ली थी बेसन, उसी कटोरी से एक कटोरी में यहाँ पर गुड़ ले रही हूँ। तो गुड़ को मैं थोड़ा सा कद्दूकस कर ली थी, मैं मेजरमेंट के साथ आपको बता रही हूँ फ्रेंड। यहाँ पर इसके अंदर आपको एक, एक से दो चम्मच के जितना ही आपको पानी डालना है, पानी बिल्कुल नहीं डालना है।
तो यहाँ पर देखिए एक से दो चम्मच के जितना मैं पानी डाल दी हूँ और इसको हमें चलाते रहना रहना है लो फ्लेम पे। तो यहाँ पर एक ही चम्मच में पानी डाली हूँ फ्रेंड टोटल। तो यहाँ पर देखिए मैं चला रही हूँ, इसको मेल्ट कर देनी है बस और कुछ नहीं करनी है। तो आपको पानी ध्यान रखना है, पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस इसको हमें गुड़ को मेल्ट करने के लिए बस थोड़ा सा पानी डालना है। अगर आपको बिना पानी का मेल्ट हो जा रहा है तो और अच्छा है, नहीं तो पानी एक चम्मच ही डालें। बस मेल्ट हो गया, उसके बाद हमें ये जो फ्राई करके रखे थे ना उसको डाल देंगे और फ्लेम को लो कर देना है यहाँ पर फ्रेंड। तो लो फ्लेम पे इसको हमें सारे कोट कर लेना है गुड़ का। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं चला ले रही हूँ ताकि सारे में कोटिंग हो जाए अच्छी तरह से। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड अभी ये तैयार नहीं हुआ है, आपको मैं बाद में दिखाती हूँ और इसमें क्या करना है। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर इसी तरह से आप अच्छी तरह से कोट कर लें। उसके बाद आप जब अच्छी तरह से कोट हो जाए तो आप गैस को बंद कर दें। तो यहाँ पर अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, तब यहाँ पर मैं बंद कर देती हूँ मशीन को। और बंद करने के बाद फ्रेंड थोड़ी देर के लिए आप इसको इसी तरह से छोड़ दें। तो मैं दस मिनट के बाद आपको फिर दिखाती हूँ कि किस तरह से दिखता है। तो यहाँ पर देखिए दस मिनट हो गई है, बहुत ही परफेक्ट तैयार हुई थी फ्रेंड, बहुत ही यमी सा है। आप इसे दो से तीन महीना तक रख करके खा सकते हैं, लेकिन दो तीन महीना बचेगा नहीं, तुरंत चट हो जाता है, इतना टेस्टी लगता है। तो आपको ये मेरी गुड़ का पट्टी, गुड़ पारे जो भी laktho जो भी बोलते हैं उसका रेसिपी कैसा लगा फ्रेंड आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, लोगों में शेयर कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा रेसिपी कैसा लगा। चैनल पहली बार आए हैं फ्रेंड, चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिएगा।